हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपना चैनल EDU360% में। चलिए आज हम लेके आए हैं TDEP transmission and distribution of electrical power का नेक्स्ट लेक्चर। तो अगर इसका आपको पीडीएफ चाहिए तो Telegram channel से ज्वाइन कर दीजिए। Telegram channel पर जाइए, लिखिए, सर्च कीजिए EDU360% और चैनल ज्वाइन करिए और इसका, अ, पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए। तो चलिए बिना देर की स्टार्ट करते हैं। देखिए अंडरग्राउंड केबल, अंडरग्राउंड केबल क्या होता है? Electrical power का transmission मुख्य रूप से दो प्रकार से करते हैं। Electrical power का transmission मुख्य रूप से कितने प्रकार से करते हैं? दो प्रकार से करते हैं। पहला होता है ओवरहेड सिस्टम और दूसरा होता है अंडर, अंडरग्राउंड सिस्टम। पहला होता है ओवरहेड सिस्टम और दूसरा होता है अंडरग्राउंड सिस्टम। तो अभी हम पीछे वाले लेक्चर्स में ओवरहेड सिस्टम के बारे में पढ़ रहे थे, अब अंडरग्राउंड सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे। देखिए तो अंडरग्राउंड सिस्टम क्या होता है? तो अंडरग्राउंड केबल की सहायता से जब पावर का transmission होता है, अंडरग्राउंड केबल की सहायता से जब पावर का transmission होता है, यानी अंडरग्राउंड केबल की सहायता से जब पावर एक जगह से दूसरे जगह भेजी जाती है, इस सिस्टम को ही अंडरग्राउंड सिस्टम कहते हैं और इस सिस्टम को ही अंडरग्राउंड सिस्टम कहते हैं। चलिए अब आगे points देखते हैं। देखिए आगे की पॉइंट है कि ओवरहेड सिस्टम तथा अंडरग्राउंड सिस्टम की तुलना। ओवरहेड सिस्टम तथा अंडरग्राउंड सिस्टम की तुलना। तो ओवरहेड सिस्टम, तो देखिए ओवरहेड सिस्टम क्या होता है? ओवरहेड सिस्टम में Conductor के लिए सपोर्ट की आवश्यकता होती है। ओवरहेड सिस्टम के लिए Conductor के, Conductor के लिए किस चीज़ की सहायता होती है? सपोर्ट की, यानी टावर की या पोल की। हम पीछे देख रहे थे कि ओवरहेड सिस्टम को मतलब टाई, टा, वायर को ऊपर ऊपर ले जाने के लिए पोल की या टावर की हमें आवश्यकता होती है, लेकिन अंडरग्राउंड सिस्टम में Electrical power के transmission के लिए सपोर्ट की आवश्यकता नहीं होती है। क्योंकि अंडरग्राउंड सिस्टम में क्या होता है, Electrical power के transmission के लिए सपोर्ट की आवश्यकता नहीं होती है। आगे अगला पॉइंट देखिए, ओवरहेड सिस्टम में क्रॉस आर्म तथा इंसुलेटर की आवश्यकता होती है। अब जानते हैं कि जब टावर लगता है तो टावर पे ही क्रॉस आर्म लगता है और, अ, इंसुलेटर लगता है। तो टावर जब लगेगा ही नहीं तो उसमें ओवरहेड सिस्टम में ना क्रॉस आर्म लगेगा और ना इंसुलेटर लगेगा। और इसमें क्रॉस आर्म तथा इंसुलेटर की आवश्यकता होती है तथा इसमें जो अंडरग्राउंड सिस्टम इसमें, इसमें आवश्यकता होती है ओवरहेड सिस्टम में, लेकिन इसमें जो क्रॉस आर्म और इंसुलेटर की आवश्यकता नहीं होती है अंडरग्राउंड सिस्टम में। आगे की पॉइंट देखिए, इसमें लगने वाले सभी उपकरण जैसे support, cross arm, ETC ground के ऊपर लगने के कारण यह सिस्टम देखने में उतना आकर्षक नहीं लगता है।
यह सिस्टम देखने में जाल जैसा लगता है, क्योंकि इसके ऊपर क्या होती है कि ग्राउंड के ऊपर ही टावर लगी होती है, उसके ऊपर इंसुलेटर, क्रॉस आर्म और Conductor लगे होते हैं, तो ये देखने में उतना अट्रैक्टिव नहीं लगता है, जबकि अंडरग्राउंड सिस्टम ओवरहेड सिस्टम की तुलना में देखने में ज़्यादा आकर्षक लगता है। यानी कि जो अंडरग्राउंड सिस्टम है वो ओवरहेड सिस्टम की तुलना में देखने में क्या होता है, ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है, क्योंकि इसमें कुछ भी ग्राउंड के ऊपर नहीं दिखाई देता है। कोई कोई बॉक्स जो होता है वो ग्राउंड ग्राउंड के ऊपर दिखाई देता है, जो कि बहुत बहुत दूर दूरी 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 पे होता है। अब देखिए ओवरहेड सिस्टम में फॉल्ट उत्पन्न होने पर ओवरहेड सिस्टम में फॉल्ट उत्पन्न होने की संभावना अधिक होती है। और जैसे कि आंधी आया खूब तेज तो क्या हो गया, टावर टूट गए, क्रॉस आर्म टूट गए, इंसुलेटर ब्रेक कर गए, तो उसमें फॉल्ट की संभावना बहुत अधिक होती है। और अंडरग्राउंड सिस्टम में क्या होता है कि फॉल्ट की संभावना क्या होती है, बहुत ही कम होती है। ओवरहेड सिस्टम में अगला पॉइंट है, ओवरहेड सिस्टम में फॉल्ट को ढूंढना आसान होता है। ओवरहेड सिस्टम में फॉल्ट को ढूंढना क्या होता है, आसान होता है। ओवरहेड सिस्टम में हम जाते जाएंगे और देखेंगे जहाँ वायर टूटा है उसको कनेक्ट करवा देंगे, यानी कि उसमें फॉल्ट को, यानी कहाँ पे कुछ गड़बड़ है उसको ढूंढना बहुत आसान होता है। और इसमें जो अंडरग्राउंड सिस्टम है इसमें फॉल्ट को ढूंढना, फॉल्ट की पोजीशन ज्ञात करना हार्ड होता है। और इसमें जो फॉल्ट की पोजीशन है कि कहाँ पे फॉल्ट हुआ है उसको ढूंढना क्या होता है, बहुत ही कठिन होता है। देखिए आगे हर आगे है पॉइंट कि ओवरहेड सिस्टम में Conductor से Conductor के बीच की दूरी डी ज़्यादा होती है। ओवरहेड सिस्टम में Conductor से Conductor के बीच की दूरी क्या होती है, ज़्यादा होती है, जिससे ओवरहेड सिस्टम में बनने वाला कैपेसिटेंस का मान कम होता है। जिससे ओवरहेड सिस्टम में बनने वाला कैपेसिटेंस का मान क्या होता है, कम होता है, क्योंकि हम जानते हैं कि कैपेसिटेंस क्या है, directly proportional to sorry inversely proportional to क्या है, डी है। इसमें Core से Core के बीच की दूरी कम होती है और इसमें Core से Core के बीच की दूरी क्या होती है, अंडरग्राउंड केबल में कम होती है, जिससे इसमें बनने वाले कैपेसिटर का मान अधिक होता है। बनने वाले कैपेसिटर का मान क्या होता है, अधिक होता है। देखिए Core से Core क्या होता है, यानी दो वायर हैं, एक वायर है और मोटा वायर आप देखे होंगे जो अंडरग्राउंड में बिछाया जाता है, उसमें बहुत सारे Insulation के अंदर कॉपर या Aluminium का वायर लगा होता है, वही Core होता है जो मेन क्या करता है, जो करंट को कैरी करने का, ढोने का कार्य करता है, वही Core होता है। तो चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। देखिए इसमें पॉइंट है कि ओवर हेड लाइन में बनने वाले चार्जिंग करंट का वैल्यू अंडरग्राउंड की तुलना में कम होती है। ओवरहेड लाइन में बनने वाले चार्जिंग करंट का वैल्यू अंडरग्राउंड सिस्टम की तुलना में कम होती है और अंडरग्राउंड सिस्टम में बनने वाले चार्जिंग करंट का वैल्यू ओवरहेड सिस्टम की तुलना में अधिक होता है और अंडरग्राउंड सिस्टम में बनने वाले चार्जिंग करंट का वैल्यू ओवरहेड सिस्टम में अधिक होता है। और देखिए कुछ important points हैं कि अंडरग्राउंड केबल के थ्रू Electrical power को मैक्सिमम 40 किलोमीटर तक की दूरी की दूरी तक ही ट्रांसमिट करते हैं। और जो अंडरग्राउंड केबल है, अंडरग्राउंड केबल के थ्रू हम ज़्यादा से ज़्यादा 40 किलोमीटर तक की दूरी तक हम क्या करते हैं, Electrical power को भेज सकते हैं। क्योंकि हम जानते हैं कि चार्जिंग करंट लेंथ पर डिपेंड करती है, क्योंकि हम जानते हैं क्या कि चार्जिंग करंट लेंथ पर डिपेंड करती है, अतः डिस्टेंस बढ़ाने पर चार्जिंग करंट का वैल्यू बढ़ता है, अर्थात I C equal to two pi F C L V, यानी कि डिस्टेंस बढ़ाने पे क्या होता है, चार्जिंग करंट का वैल्यू बढ़ता है। चलिए आगे पॉइंट देखेंगे, क्लासिफिकेशन ऑफ केबल। केबल का क्लासिफिकेशन, केबल कितने भागों में बांटा गया है? तो देखिए वोल्टेज के बेसिस पर केबल को मेनली पांच भागों में बांटा गया है। वोल्टेज के बेसिस पर केबल को कितने भागों में बांटा गया है? पांच भागों में बांटा गया है। पहला होता है low voltage or low tension cable, low voltage or low tension cable. और तीसरा होता है, सॉरी दूसरा होता है high voltage or high tension cable, high voltage या हाई टेंशन केबल। और तीसरा होता है सुपर वोल्टेज और सुपर टेंशन केबल। चौथा है, चौथा होता है एक्स्ट्रा हाई टेंशन या वोल्टेज केबल। और पांचवा होता है एक्स्ट्रा हाई सुपर वोल्टेज या टेंशन केबल। तो चलिए दोस्तों आगे देखते हैं कुछ और points. देखिए लो टेंशन या लो वोल्टेज केबल क्या होती है? तो लो टेंशन केबल का यूज एक केवी तक के लिए किया जाता है। लो टेंशन केबल का यूज कहाँ तक किया जाता है? एक केवी तक, एक किलो वोल्ट तक के लिए लो टेंशन केबल का यूज किया जाता है। और हाई टेंशन केबल, ये क्या होता है? हाई टेंशन केबल का यूज एक केवी से अधिक तथा ग्यारह केवी से कम के लिए किया जाता है। High voltage केबल का हाई टेंशन या high voltage केबल का यूज कहाँ किया जाता है? एक केवी से अधिक तथा ग्यारह केवी से कम के लिए करते हैं। और सुपर टेंशन केबल, तो सुपर टेंशन केबल का यूज ग्यारह केवी से अधिक तथा तैंतीस केवी से कम के लिए करते हैं। सुपर टेंशन केबल का यूज ग्यारह केवी से अधिक तथा तैंतीस केवी तक के लिए करते हैं। और extra high voltage tension cable, तो देखिए एक्स्ट्रा high voltage या एक्स्ट्रा हाई टेंशन केबल, तो एक्स्ट्रा हाई टेंशन केबल का यूज तैंतीस केवी से अधिक तथा छाछठ केवी तक के लिए करते हैं। और ये है कि एक्स्ट्रा सुपर वोल्टेज या एक्स्ट्रा सुपर टेंशन केबल, इसका एक्स्ट्रा सुपर टेंशन केबल का यूज छाछठ केवी से अधिक तथा एक सौ बत्तीस केवी तक के लिए करते हैं। चलिए दोस्तों आगे कुछ और points देख लेते हैं। देखिए जो अगला टॉपिक है वो है Core के बेसिस पे केबल का क्लासिफिकेशन। तो Core के बेसिस पे केबल कितने भागों में बांटा गया है? तो Core के बेसिस पर केबल का क्लासिफिकेशन निम्न प्रकार से होते हैं। Core के बेसिस पे केबल का क्लासिफिकेशन कितने प्रकार से होते हैं? निम्न प्रकार से होते हैं। Single core cable, double core cable, triple core cable, multi core cable. Single core cable, double core cable, triple core cable और multi core, multi core cable. तो देखिए Core क्या होता है? किसी भी वायर का वह पार्ट जिससे करंट फ्लो हो Core कहलाता है। किसी भी वायर का वह भाग जिससे करंट फ्लो होती हो उसे क्या कहते हैं? Core कहते हैं। और सिंगल Core केबल क्या होता है?
कि वह केबल जिसमें एक Core हो सिंगल Core केबल कहलाता है। और देखिए ये एक Core है और Core के ऊपर Insulation लगा हुआ है। और चलिए अब डबल Core देखते हैं, डबल Core केबल क्या होती है। तो डबल Core केबल वह केबल जिसमें दो Core हो और डबल Core केबल कहलाती है। वह केबल जिसमें दो Core हो डबल Core केबल कहलाती है। और ये स्ट्रक्चर है इसका, ये एक टोटल Insulation है, यानी दोनों Core को होल्ड करने के लिए सबसे बाहर एक इंसुलेटर लगाया गया है। और ये दोनों Core आपस में शॉर्ट सर्किट ना हो इसलिए इस दोनों Core के ऊपर भी एक Insulation लगाया गया है। ट्रिपल Core केबल वह केबल जिसमें तीन Core हो ट्रिपल Core केबल कहलाता है। वह केबल जिसमें तीन Core हो triple core cable triple core cable कहलाता है। और देखिए ट्रिपल Core केबल में तीन वायर लगे हुए हैं आर वाई बी, और इनको टोटल को पूरे एक इंसुलेटर से Insulation चढ़ाया गया है। और ये सभी आर वाई और बी के ऊपर भी क्या चढ़ाया गया है, Insulation चढ़ाया गया है, ताकि ये आपस में शॉर्ट सर्किट ना हो। चलिए आगे देखते हैं मल्टी Core केबल। देखिए तो मल्टी Core केबल क्या होता है, एक ऐसा केबल जो Core कई Core से मिलकर बना हो मल्टी Core केबल कहलाता है। एक ऐसा केबल जो कई Core से मिलकर बना हो मल्टी Core केबल कहलाता है। और मल्टी Core केबल में ये देखिए कई बहुत सारे Core हैं और सबके ऊपर इन, इन सब Core के ऊपर भी इंसुलेटर लगा हुआ है, Insulation लगा हुआ है। और सबको एक साथ बांधे रखने के लिए इनके ऊपर क्या लगा हुआ है, एक और Insulation लगा हुआ है। चलिए इसका कुछ इंपॉर्टेंट points देख लीजिए। मल्टी Core केबल का यूज इलेक्ट्रिकल सब स्टेशन में करते हैं। मल्टी Core केबल का यूज कहाँ करते हैं, इलेक्ट्रिकल सब स्टेशन में करते हैं। और थ्री Core केबल में ब्लू कलर वायर न्यूट्रल को रिप्रेजेंट करता है। और थ्री Core केबल में जो ब्लू कलर का तार होता है उसको किसको रिप्रेजेंट करता है, न्यूट्रल को रिप्रेजेंट करता है। और डीसी सिस्टम के लिए वायर का कलर, देखिए डीसी सिस्टम के लिए जो पॉजिटिव वायर का कलर होता है वो रेड होता है और जो निगेटिव वायर का कलर होता है वो ब्लैक होता है। और देखिए एसी सप्लाई के लिए थ्री फेज एसी सप्लाई के लिए, देखिए थ्री फेज एसी सप्लाई के लिए दो सिस्टम होती है, एक थ्री फेज थ्री वायर, एक थ्री फेज फोर वायर। तो थ्री फेज थ्री वायर के लिए तीन तार होती है, R Y B, red yellow और ब्लू, ये तीनों क्या होती है, फेज होती हैं, तीनों के तीनों फेज होती हैं। इस सिस्टम को कहते हैं three phase three wire system. एक होता है three phase four wire system, यानी कि आर वाई बी ये तीनों रेड येलो और ब्लू ये तीनों फेज हैं और यहाँ पे एन न्यूट्रल है जिसका कलर ब्लैक होता है। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। देखिए अर्थ वायर का कलर लाइट ग्रीन होता है। अर्थ वायर का कलर कैसा होता है, लाइट ग्रीन होता है। और इन्वर्टर वाले वायर का कलर कैसा है, होता है, व्हाइट होता है। इन्वर्टर वाले वायर का कलर कैसा होता है, वाइट होता, व्हाइट होता है। और देखिए अगला जो टॉपिक है वो है स्ट्रक्चर ऑफ केबल, केबल की संरचना। तो देखिए केबल एक दो तीन चार पाँच छः मुख्यतः छः लेयर से मिलकर बनी होती है। और इनमें पहला है, इसको ऐसे याद कर लीजिए सिम्बास। पहला है, पहला सी को कहते हैं Core या Conductor, Core या Conductor. आई को कहते हैं Insulation, एम को कहते हैं Metallic Sheath, बी को कहते हैं Bedding, ए को कहते हैं आर्मरिंग और एस को कहते हैं सर्वेइंग, एस को कहते हैं Serving.
देखिए इसका केबल का स्ट्रक्चर जो है अभी आपको स्क्रीन पे दिखाया गया हो, दिखाया जा रहा है, उसको ध्यान से पहले देख लीजिए। चलिए अब देख लिए होंगे तो चलिए इसके एक एक लेयर के बारे में पढ़ते हैं। तो देखिए अंडरग्राउंड, अंडरग्राउंड सिक्स लेयर से मिलकर बना होता है। Underground cable, underground cable six layer से मिलकर बना होता है। अंडरग्राउंड केबल कितने लेयर से मिलकर बना होता है? सिक्स लेयर से मिलकर बना होता है, जो निम्न प्रकार के हैं। कौन कौन से? सिम्बास, जैसे कि core, insulation, metallic sheath, bedding, armouring और Serving. तो देखिए Core या Conductor क्या होता है? Core या Conductor क्या होता है? यह अंडरग्राउंड केबल का सबसे इंटरनल पार्ट होता है। Core क्या होता है? अंडरग्राउंड केबल के सबसे आंतरिक भाग होता है, जो करंट के फ्लो के लिए लो रेजिस्टेंस पाथ प्रोवाइड कराता है। जो करंट के फ्लो के लिए क्या करता है? लो रेजिस्टेंस पाथ प्रोवाइड कराता है। और Insulation देखिए क्या होता है, Core के ठीक ऊपर एक Insulation की लेयर चढ़ी होती है। Core के ऊपर क्या होता है? ठीक एक Insulation की लेयर चढ़ी होती है। Insulation लगाने का पर्पज इलेक्ट्रिक शॉक से बचना तथा प्रत्येक Core को आपस में शॉर्ट सर्किट से बचाने के लिए होता है। Insulation लगाने का मुख्य कारण दो प्रकार के हैं, शॉर्ट सर्किट से बचना और उन शॉर्ट सर्किट से बचना और छूने से शॉक से बचना होता है। देखिए अगला पॉइंट है कि अंडरग्राउंड केबल का Insulation रबड़ या पीवीसी पॉलीविनाइल क्लोराइड का बना होता है। अंडरग्राउंड केबल का Insulation किससे बना होता है? रबड़ या पीवीसी पॉलीविनाइल क्लोराइड का बना होता है। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। देखिए अगला जो है पॉइंट है वो है Metallic Sheath. अगला लेयर है वो Metallic Sheath की है। Insulation को मॉइस्ट से बचाने के लिए। अब देखिए नीचे अंडरग्राउंड केबल जमीन के अंदर लगी होगी तो क्या उसमें पानी हो, पानी भी बारिश बरसात में पानी भी भर जाएंगी, तो उस अंडरग्राउंड केबल को मॉइस्ट से बचाने के लिए Insulation के ठीक ऊपर Metallic Sheath की लेयर चढ़ी होती है। और अंडरग्राउंड केबल को मॉइस्ट से यानी नमी से बचाने के लिए Insulation के ठीक ऊपर क्या की जाती है? Metallic Sheath की लेयर चढ़ाई जाती है। Metallic Sheath की लेयर चढ़ाई जाती है और Metallic Sheath लेड अथवा टीन की बनी होती है। Metallic Sheath किसकी बनी होती है? लेड अथवा टीन की ब-, टीन की बनी होती है। और Bedding देखिए क्या होता है, Bedding Metallic Sheath को मैकेनिकल इंजरी से बचाने के लिए, देखिए चूंकि लेड और थीन से मिलकर बना हुआ है, अगर इसको खींचा उचा जाए या इस पर कुछ मतलब कि वो लोड दिया जाए तो टूट जाएंगी, तो उसको Metallic Sheath को मैकेनिकल इंजरी से बचाने के लिए Metallic Sheath के ठीक ऊपर Bedding का लेयर चढ़ाई जाती है। और Metallic Sheath को मैकेनिकल इंजरी से बचाने के लिए Metallic Sheath के ठीक ऊपर किसकी लेयर चढ़ाई जाती है? Bedding की लेयर चढ़ाई जाती है। और Bedding में जूट या हिसन टेप का यूज किया जाता है। और Bedding में क्या किया जाता है? जूट या हिसन टेप का यूज किया जाता है। अब देखिए जो अगला पॉइंट है वो है आर्मरिंग।
तो आर्मरिंग क्या है? Bedding को या पूरे केबल को मैकेनिकल इंजरी से बचाने के लिए। अब देखिए, Bedding को या पूरे केबल को मैकेनिकल इंजरी से बचाने के लिए क्या किया जाता है? आप आर्मरिंग की प्रयोग करते हैं, बचाने के लिए आर्मरिंग का प्रयोग करते हैं। और आर्मरिंग गैल्वेनाइज्ड स्टील की बनी होती है। और आर्मरिंग किसकी बनी होती है? गैल्वेनाइज्ड स्टील की बनी होती है तथा आर्मरिंग से अर्थ भी करते हैं, तथा आर्मरिंग से अर्थ भी करते हैं। और जो आर्मरिंग की लेयर होती है उसी लेयर से एक वायर निकाल के और अर्थ कर देते हैं। देखिए अगला जो लेयर है वो है Serving. Serving यह केबल की सबसे बाहरी चमकदार सतह होती है। यह केबल की क्या होती है? सबसे बाहरी तथा चमकदार लेयर होती है जो केबल के समस्त आंतरिक भाग को कलेक्ट करने का कार्य करती है। यह क्या करती है? केबल के समस्त आंतरिक भाग को क्या करती है? कलेक्ट करने का कार्य करती है। और Serving में भी रबड़, पीवीसी या सेलुलोज का यूज करते हैं। Serving में किसका यूज करते हैं? रबड़ का, पीवीसी का या सेलुलोज का यूज करते हैं। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। देखिए दोस्तों, तो अब जो हमारा अगला टॉपिक है वो है Standard Wire Gauge SWG। तो SWG क्या होती है? तो Standard Wire Gauge तार की मोटाई पता करने वाली एक इंस्ट्रूमेंट होती है या यंत्र होती है। Standard Wire Gauge तार की थिकनेस फाइंड करने वाली एक यंत्र होती है। और SWG में बनने वाले स्लॉट की नंबर 36 से 40 होते हैं। चलिए पहले आप एक स्क्रीन पे एक SWG का फिगर दिखाई देगा, पहले उसको देख लीजिए। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। देखिए SWG में बनने वाले स्लॉट की यानी खांचे की संख्या कितनी है? 36 से 40। आप अभी फिगर में देखे होंगे SWG में जो फिगर में दिखाई दे रहा है स्लॉट कितने हैं? 36 से 40 होते हैं। और SWG का वैल्यू बढ़ाते जाने पर तार की थिकनेस घटती जाती है। और अभी आप देखोगे कि SWG जैसे ही कि नंबर वैल्यू बढ़ रहा है, तार की मोटाई क्या हो रही है? घटती जा रही है। यानी एग्जाम्पल के तौर पर देख लीजिएगा तो दो SWG तथा आठ SWG के वायर में दो SWG वाला वायर मोटा जबकि आठ SWG वाला वायर पतला होगा। अब देखिए classification of power cable, power cable का वर्गीकरण। तो पावर केबल दो भागों में बांटा गया है, एक सॉलिड केबल और दूसरा प्रेशर केबल, एक सॉलिड केबल और दूसरा प्रेशर केबल। तो देखिए सॉलिड केबल को तीन भागों में बांटा गया है। जनरल केबल जो हाँ जो कि एक केबी तक के यूज, एक केबी तक के लिए यूज किया जाता है। बेल्टेड केबल जो कि बाईस केबी तक ले, बाईस केबी तक के लिए यूज किया जाता है। और एक होता है स्क्रीन्ड केबल, स्क्रीन्ड केबल ये छाछठ केवी तक के लिए यूज किया जाता है। और देखिए एक होता है प्रेशर केबल, तो pressure cable oil pressure cable दो भागों में बांटा गया है। ऑयल प्रेशर केबल जो कि 132 केवी तक के लिए यूज किया जाता है, और एक होता है गैस प्रेशर केबल जो कि 220 केवी तक के लिए यूज किया जाता है। और गैस प्रेशर में जो गैस यूज होती है वो होती है हमारी S F six sulphur hexa oxide, sulphur hexa sorry sulphur hexa fluoride, oxide बोल रहे हैं, सल्फर हेक्सा फ्लोराइड। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। देखिए जो अगला टॉपिक है वो है Distribution सिस्टम। क्या है? Distribution system. तो Distribution सिस्टम में एक होता है फीडर। तो देखिए फीडर क्या होता है? फीडर वह Conductor, कंडक्टिंग वायर हो जो इलेक्ट्रिकल पावर प्लांट की विभिन्न इलेक्ट्रिकल सब स्टेशनों के साथ कनेक्ट करने का कार्य करता है, फीडर कहलाती है। जैसे पावर प्लांट पे बिजली बनती है तो पावर प्लांट से बिजली को ढो करके और बहुत सारे सब स्टेशनों पे ले जाने के लिए जो वायर यूज होता है उसको हम फीडर कहते हैं। उसे हम क्या कहते हैं? फीडर कहते हैं। और फीडर में किसी भी प्रकार की टैपिंग की व्यवस्था नहीं होती है और फीडर में किसी भी प्रकार की कटिया फंसाने वाली यानी टैपिंग की व्यवस्था नहीं होती है, यानी बाहर से तार को जोड़ के और करंट प्राप्त कर लेने वाली ऐसी कोई व्यवस्था नहीं होती फीडर में। फीडर में करंट का मान हमेशा समान होता है और फीडर में क्या होता है, करंट का मान हमेशा समान होता है। यही कारण है कि फीडर की डिजाइनिंग करंट के हिसाब से करते हैं और यही कारण है कि फीडर की डिजाइनिंग किसके हिसाब से करते हैं, करंट के हिसाब से करते हैं। देखिए अगला पॉइंट है वो है हमारा डिस्ट्रीब्यूटर। डिस्ट्रीब्यूटर क्या होता है? डिस्ट्रीब्यूटर फीडर तथा सर्विस मेंस के बीच की कड़ी होती है। डिस्ट्रीब्यूटर क्या होता है? फीडर तथा सर्विस मेंस के बीच की कड़ी होती है। देखिए डिस्ट्रीब्यूटर क्या करता है, अब आप आपके घर के आसपास जो सब स्टेशन है वहाँ से तार को ला करके और आपके घर के यहाँ किसी पोल तक लाने का कार्य जो करता है वो डिस्ट्रीब्यूटर कहलाती है, वो वह वायर डिस्ट्रीब्यूटर कहलाती है। और डिस्ट्रीब्यूटर क्या होता है? फीडर तथा सर्विस मेंस के बीच की कड़ी होती है। और डिस्ट्रीब्यूटर, डिस्ट्रीब्यूटर में टैपिंग की व्यवस्था होती है। और डिस्ट्रीब्यूटर में क्या होती है? टैपिंग की व्यवस्था होती है। डिस्ट्रीब्यूटर में करंट का मान हर जगह समान नहीं होता है। और डिस्ट्रीब्यूटर में क्या होता है? करंट का मान हर जगह समान नहीं होता है, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूटर से जुड़े कंज्यूमर का लोड समान नहीं होता है। क्योंकि डिस्ट्रीब्यूटर से जुड़े कंज्यूमर का लोड समान नहीं होता है। आपके घर में एक बल्ब फैन है, दूसरे घर में एक बल्ब फैन एसी है, तीसरे घर में एक बल्ब फैन एसी फ्रिज है। ऐसे करके डिस्ट्रीब्यूटर का लोड समान नहीं होता है। डिस्ट्रीब्यूटर की डिजाइनिंग वोल्टेज ड्रॉप के बेसिस पर होता है। Distribution की डिजाइनिंग किसके बेसिस पर होता है? वोल्टेज ड्रॉप के बेसिस पे होता है। अब देखिए आगे पढ़ेंगे आप सर्विस मेंस। तो सर्विस मेंस क्या होती है? तो सर्विस मेंस वह कंडक्टिंग वायर जो डिस्ट्रीब्यूटर को घर में लगे एनर्जी मीटर से जोड़ने का कार्य करती है, सर्विस मेंस कहलाती है। वह वायर जो हम खुद खरीद के और पोल से करंट को लाकर, पोल से करंट को ला, पोल से ला करके और एनर्जी मीटर में कनेक्ट करते हैं, उसे क्या कहलाता है? सर्विस मेंस कहलाता है। वो क्या कहलाता है? सर्विस मेंस कहलाता है। चलिए आगे देखते हैं। ये अगला पॉइंट है कि सर्विस मेंस की डिजाइनिंग लोड के बेसिस पर करते हैं। सर्विस मेंस की डिजाइनिंग लोड के बेसिस पर करते हैं। चलिए तो देखिए हमारा हमारा अगला टॉपिक है कि टाइप ऑफ Distribution सिस्टम, यानी Distribution सिस्टम के प्रकार। तो Electrical power का Distribution मुख्य रूप से तीन प्रकार से किया जाता है। Electrical power का Distribution मुख्य रूप से तीन प्रकार से किया जाता है। कौन कौन से हैं? Radial distribution system, ring main distribution system और interconnected distribution system. तो देखिए एक एक करके इन सभी को डिटेल में पढ़ते हैं। तो Radial distribution system क्या होता है? एक ऐसा Distribution सिस्टम जिसमें लगे हुए फीडर केवल एक ही सिरे से सप्लाई प्राप्त होती है, Radial distribution system कहते हैं। Radial distribution system जिसमें लगे हुए फीडर को केवल एक ही सिरे से सप्लाई प्राप्त होती है, यानी कि Radial distribution system में जो फीडर होता है वह केवल एक ही सब स्टेशन से कनेक्टेड होता है, उसको Radial distribution system कहते हैं। और Radial distribution system में करंट केवल एक ही दिशा में फ्लो होती है। Radial distribution system में करंट केवल एक ही दिशा में फ्लो होती है। और अगला पॉइंट है कि फीडर से कनेक्टेड डिस्ट्रीब्यूटर में जो भी डिस्ट्रीब्यूटर सप्लाई सोर्स से निकट होगा उसे वोल्टेज का मान अत्यधिक तथा जैसे जैसे दूरी बढ़ती जाएगी वैसे वैसे वोल्टेज का मान कम प्राप्त होता जाएगा। जैसे कि Radial distribution system में क्या होता है कि जो कंज्यूमर सब जो फीडर के नज़दीक जुड़ा होगा, जो Distribution सप्लाई सोर्स के निकट जुड़ा होगा, मतलब कि जो सप्लाई सोर्स के नज़दीक जिसका घर होगा उसमें क्या होगा, वोल्टेज सोर्स अधिक होगा तथा जैसे जैसे उसकी दूरी बढ़ती जाएगी वोल्टेज सोर्स कम होता जाएगा, कम प्राप्त होगा घर में। तो देखिए Radial distribution system की रिलायबिलिटी यानी कि Radial distribution system की विश्वसनीयता कम होती है, क्योंकि यदि फीडर में कोई फॉल्ट प्रोड्यूस हो जाए तो फीडर से जुड़े डिस्ट्रीब्यूटर में डिस्ट्रीब्यूटर की भी सप्लाई कट ऑफ हो जाती है। यानी कि देखिए एक सब स्टेशन है और एक सब स्टेशन से एक फीडर जुड़ा हुआ है और फीडर में कोई भी फॉल्ट हो जाए या सब स्टेशन पे कोई भी फॉल्ट हो जाए तो यहाँ पे जितने भी डिस्ट्रीब्यूटर जुड़े हुए हैं वो सभी को सप्लाई बंद हो जाएगी और इस प्रकार इसकी क्या होती है, विश्वसनीयता कम होती है। चलिए दोस्तों आगे पढ़ते हैं Ring main distribution system. देखिए तो Ring main distribution system पढ़ते हैं। इस सिस्टम को बनाने का मेन मोटिव इलेक्ट्रिकल सप्लाई की रिलायबिलिटी को बढ़ाना है। इस सिस्टम को ring distribution, ring main distribution system को बनाने का मेन मोटिव क्या है कि इलेक्ट्रिकल सप्लाई की विश्वसनीयता को बढ़ाना है। एक ऐसा Distribution सिस्टम, ये Ring main distribution system एक ऐसा Distribution सिस्टम है जिसमें लगे हुए फीडर को पैरेलल अरेंजमेंट में कनेक्ट करते हुए दो सप्लाई सोर्स से Electrical power को फीड करते हैं, Ring main distribution system कहलाता है। यानी एक ऐसा Distribution सिस्टम है जिसमें क्या किया जाता है कि फीडर को पैरेलल अरेंजमेंट जिसमें लगे हुए फीडर को क्या किया जाता है, पैरेलल अरेंजमेंट में कनेक्ट करते हुए दो सप्लाई सोर्स से Electrical power को फ़ीड करते हैं, यानी कि दो सप्लाई सोर्स से Electrical power को देते हैं तो क्या होता है, तो रिंग मेन distribution सिस्टम होता है और इसकी विश्वसनीयता क्या होती है, हाई होती है। और रिंग मेन distribution सिस्टम में वोल्टेज के फ्लक्चुएशन, वोल्टेज में फ्लक्चुएशन फ्लक्चुएशन नहीं होता है, यानी जो रिंग मेन distribution सिस्टम है उसमें वोल्टेज में क्या होता है, उतार चढ़ाव नहीं होता है। अगला पॉइंट है कि ring main distribution system radial distribution system के कंपैरिजन में कॉम्प्लेक्स होता है। तो रिंग मेन distribution सिस्टम क्या होता है, Radial distribution सिस्टम के कंपैरिजन में तुलना में क्या होता है, जटिल होता है, क्योंकि जो क्या होता है कि Radial distribution सिस्टम है उसमें एक ही फीडर सब स्टेशन से डिस्ट्रीब्यूटर सब स्टेशन से आती है, जबकि इसमें दो सब स्टेशन को कनेक्ट किया जाता है पैरेलल अरेंजमेंट में और उसको फीडर को क्या की जाती है, सप्लाई दी जाती है। तो इसमें जो इसका क्या होता है कि इसका स्ट्रक्चर जो होता है वो कॉम्प्लेक्स हो जाता है। अब देखिए अगला पॉइंट है कि रिंग मेन distribution सिस्टम में के लिए कुशल कारीगर की आवश्यकता होती है और रिंग मेन distribution सिस्टम के फॉल्ट को बनाने के लिए किन कारीगर की, एक्सपीरियंस कारीगर की या कुशल कारीगर की आवश्यकता होती है। चलिए इसका सर्किट डायग्राम देखते हैं। देखिए ये सब स्टेशन, दो सब स्टेशन है, दो सब स्टेशन से क्या किया जा रहा है, यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटर के पास, Distribution के डिस्ट्रीब्यूटर के पास क्या किया जा रहा है, फीडर के रूप में दो तार को भेजा जा रहा है, दो सब स्टेशन से कनेक्टेड तार है। और जो यहाँ पे आर वाई चार टर्मिनल है वो आर वाई बी और एन है, यानी कि ये three phase four wire system है, जिसमें क्या किया जाता है, घर का सर्विस मेंस ला के कनेक्ट किया जाता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अगला टॉपिक है interconnected system. Interconnected system क्या होता है, जब डिफरेंट सब स्टेशन को जब डिफरेंट सब स्टेशन को एक सीरीज के रूप में कनेक्ट कर देते हैं तो इस सिस्टम को interconnected system कहते हैं, interconnected system कहते हैं। बहुत से सब स्टेशन को जब हम क्या करते हैं, सीरीज अरेंजमेंट में कर, कनेक्ट कर देते हैं, तो इस प्रकार से जो सिस्टम हमें मिलता है वो उसको क्या कहते हैं, interconnected system कहते हैं। और interconnected system में पावर high voltage से लो वोल्टेज की ओर फ्लो होती है। और interconnected system में पावर क्या होती है, high voltage से लो वोल्टेज की तरफ फ्लो होती है। और interconnected system की कंस्ट्रक्शन रेडियल तथा ring main system, interconnected system की कंस्ट्रक्शन बनावट क्या होती है, रेडियल तथा रिंग मेन सिस्टम से बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड होती है। और चूंकि इसमें कई ट्रांसफर, कई सब सॉरी कई सब स्टेशन को एक साथ कनेक्ट करना होता है, इसलिए इसका स्ट्रक्चर क्या होता है, बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड होता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। देखिए जो अगला पॉइंट है वो कि interconnected system के लिए उच्च कुशल कारीगर की आवश्यकता होती है। interconnected system के लिए क्या होती है, उच्च या मतलब कि हाई एक्सपीरियंस या हाई कुशल कारीगर की आवश्यकता होती है। देखिए इंटरकनेक्टेड interconnected system की कास्ट रिंग मेन तथा रेडियल सिस्टम से बहुत अधिक होता है। interconnected system की कास्ट क्या होती है? रिंग मेन तथा रेडियल सिस्टम से क्या होता है? बहुत ही अधिक होता है, क्योंकि इसमें बहुत से सब स्टेशन को एक साथ कनेक्ट करने के लिए पोल्स और Conductor इंसुलेटर का कास्ट बढ़ जाता है। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, चलिए मिलते हैं अगले video में।